नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर। देखिए भाई, मैं कई दिनों से वीडियो नहीं बनाई, आपको पता है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप डी के रिजल्ट को रोके बैठा है और ग्रुप डी का रिजल्ट इतना जल्दी नहीं आने वाला। आप ये लगा के चलिए 19 दिसंबर से पहले किसी हालात में आपको ग्रुप डी का रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। 19 दिसंबर के बाद सुनवाई के बाद 19 दिसंबर को जो सुनवाई होनी है, उस सुनवाई के बाद अगर ये अपने आगे के एग्जाम देने की परमिशन मिल जाती है तो रिजल्ट आगे फिर सी की भर्ती के बाद में आएगा। दूसरी बात ये रहेगी कि भाई अगर इजाज़त नहीं भी मिलती है, इजाज़त ना भी मिले और आगे के 15-20 दिन की डेट मिल जाए तो भी रिजल्ट जारी नहीं करेंगे। ये ग्रुप डी का रिजल्ट तब जारी करेंगे जब बिल्कुल फंस जाएगी। फंस जाएगी मतलब मामला बिल्कुल बिल्कुल एकदम अटक जाएगा कि और कोई ऑप्शन ही नहीं है, डी का रिजल्ट जारी ही करना पड़ेगा, सी के एग्जाम लेने का कोई ऑप्शन नहीं बचा है, ठीक है, उस कंडीशन में। लेकिन इन्होंने भोपाल सिंह खदरी जी ने अपने आज के न्यूज़पेपर में लिखा है कि भाई इन्होंने तो क्या लिखा है, मतलब इन्होंने बताया है कि भाई हम एक ऐसा सॉफ्टवेयर तैयार कर रहे हैं जिसके थ्रू हम ये पूछेंगे कि आप ग्रुप डी में लगना चाहते हो या नहीं। तो ये काबिल तारीफ़ है चेयरमैन साहब का, ये वाला सिस्टम बहुत बढ़िया रहने वाला है। देखिए, उम्मीदवार से पूछा जाएगा कि आप ग्रुप डी की नौकरी लेना चाहते हो क्या। अगर कोई उम्मीदवार नहीं कहता है तो मेरिट में आ, मेरिट में उसको नहीं जोड़ा जाएगा। तो इसका मतलब बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं जिनको क्या होता है कि कोई hssc की तैयारी कर रहा है, सीजीएल की तैयारी कर रहा है, हरियाणा के अंदर डी में नहीं लगना चाहता लेकिन फिर भी डी का एग्ज़ाम दे के आया है। तो ऐसे कैंडिडेट जब लिस्ट बनती है तो उनमें शामिल होते हैं और बाद में वो ज्वाइन नहीं करते। बहुत सारे ऐसे हज़ारों प्लस स्टूडेंट होते हैं। तो भाई इससे ये फ़ायदा हो जाएगा आपको, लगा के चलिए मेरिट लिस्ट में अगर पहले के मुकाबले अब की बात करूं मैं तो एक से डेढ़ नंबर गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि बहुत सारे बालक ऐसे हैं जो कि नए कर देंगे कि हमें ग्रुप डी में नहीं लगना है, ठीक है। बाकी देखो बेरोज़गारी बढ़ी हुई है भाई, नए करने वाले कम है, लेकिन आज भी बैठे हैं एग्जाम देने वाले जिन्होंने ग्रुप डी का एग्ज़ाम दिया है और वो ग्रुप डी की नौकरी नहीं चाहते, ठीक है। तो भाई कुछ न कुछ फ़ायदा इससे मिलेगा। और यहाँ तक कि आगे उसके बाद में लिखा है कि जो हाँ करेगा उसके लिए आगे पद और विभाग खुल जाएंगे, वो पद और अपना विभाग भरे। और ये जो सॉफ्टवेयर तैयार कर, कर रहे हैं हमें एक हफ्ता लगेगा सॉफ्टवेयर तैयार करने में। hssc चेयरमैन साहब कहना है एक हफ्ता लगेगा। एक हफ्ते का मतलब सातों सातों उनचास तो ज़्यादा हो जाएंगे, सात ये इक्कीस, ठीक है। उसके बाद आगे लिखा है कि हम दो तीन दिन में इन अंकों को जोड़कर मतलब एनटीए को भेज देंगे, और फिर एनटीए दो तीन दिन में, एनटीए दो तीन दो तीन दो और तीन की गुणा कितनी होगी, छः, छः कितने हो गए, ये हो गए आपके सत्ताईस, सत्ताईस दिन, महीना पूरा पूरा, यानी पूरा पूरा हिसाब बिठा रखा है कि इस दिसंबर में आपका किसी प्रकार से रिजल्ट नहीं आने वाला है। ये पूर्णतः वेट करेंगे सी का, और कहीं ना कहीं जायज़ भी है भाई, जायज़ भी है। अगर सी वाली परमिशन मिल जाए, ठीक है, सी वाली परमिशन मिल जाए और पहले सी की भर्तियां शुरू हो जाए ढंग से उन्नीस दिसंबर को, तो ये डी के उम्मीदवारों की ज़्यादा से ज़्यादा उम्मीदवारों के लगने के चांस बन जाते हैं, ठीक है। तो अब आप जिनके जितने नंबर हैं टेंशन ना लीजिए भाई, सीधी सी बात है। मैंने एक मेरिट लिस्ट की वीडियो बना रखी है, मेरे हिसाब से वो रहेगी। जैसे सर्वे दिया था सभी राज्यों का भाई न्यूज़ चैनल वालों ने, ठीक है, छत्तीसगढ़ का सबका गलत गया, तो एक अनुमान होता है, हमारा भी एक अनुमान है कहीं ना कहीं लिस्ट सही जाने का। तो जितने भी लाइव देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए भाई, आपका अपना यूट्यूब चैनल है। और अपनी कुछ किताबें मार्केट में अवेलेबल है। एलएम के लिए इलेक्ट्रीशियन मंथन किताब अवेलेबल है, हैंड रिटन है। और हरियाणा की पहचान प्रीवियस ईयर जीके क्वेश्चनों की रहेगी, हरियाणा जीके की। और ये अपनी थ्योरिकल बुक रहेगी हरियाणा की नई सोच, ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ऑफलाइन भी हर दुकान पे अवेलेबल है। धन्यवाद।